न्यूड मौडलो कृष्णा ने क्यूं चुना वाहरास्ता, मैं तकरीबन 20 साल की थी, जब पहली बार कालेज पहुची, मुझे एक बहुत बड़े कमरे में ले जाया गया, जहां तेज रोशनी थी और बीच में था पलंगनुमा तक्त, वही मुझे बैठना था एकदम मैं बिना हिले घंटों बैठी रहती, सांस लेती, तब छाती उपर नीचे होती या पलके, जह पिकती, मुझे में और पत्थर की मूरत में इतना ही, फर्क रहा, एक कमरे के उदास और सीलन भरे, मकान में कृष्णा किसी टेपर रिकॉडर की तरह बोल, रही थी, कृष्णा न्यूड मॉडल रह चुकी है, मैंने मिलने की बात की, तो कुछ उदास सी आवाज में बोली, आ जाओ, लेकिन मेरा घर बहुत छोटा है, मैं अब पहले जैसी खुबसूरत भी नहीं रही, दिल्ली के मदनपुर खादर के तंग रास्ते से होते हुए मैं कृष्णा की गली में हलका सा काजल, सिर पर दुपट्टा, यह, देख कर कोई भी अंदाजा नहीं लगा सकता की, लोआ मिडल क्लास घरेलू औरत जैसी लगती, कृष्णा ने 25 साल दिल्ली वा इंसियार के आठ, स्टुडेंट्स के लिए न्यूड मॉडलिंग की होगी, सालों तक कृष्णा का एक ही रुटीन रहा, सुबह अंधेरा, तूतने से पहले जाग कर घर के काम निप्टाना, फिर नहा धो कर कालेज के लिए निकल जाना, कृष्णा, मॉडलिंग के शुरुआती दिनों को याद करती हैं, जब शर्म उन से ऐसे चिपकी थी, जैसे गरीबी से बीमारियां, उत्तर प्रदेश से कमाने खाने के लिए पती दिल्ली आये, तो संगसंग में भी चल पड़ी, सोचा था, दिल्ली चक्मक होगी, पैसे होंगे और गी से चुपड़ी रोटी खाने को मिलेगी, लेकिन हुआ एकदम अलग, यहां सरिता, विहार के एक तंध कमरे को पती ने गी चुपड़ी, रोटी के नाम पर गी का खाली कनस्तर भी नहीं, जुद सका, पती की तंखवा इतनी कम की पैर, सिकोर कर भी खाने को न मिले, तभी किसी जानने वाली ने कालेज जाने को कहा, मैं लंबी थी, खुबसूरत थी, गाव में पलाबरा मजबूत, शरीर और खि बनाने के पैसे मिलेंगे, कालेज पहुची तो उन्होंने कपड़े उतारने को कह, दिया, मैं भड़क गई, कपडे लगतते नहीं उतारूंगी, बनाना हो ऐसे ही बनाओ, तस्वीर बनी, लेकिन, पैसे बहुत थोड़े मिले, फिर बताया गया की कपड़े, उतारोगी तो पांच घंटे के 220 रुपे मिलेंगे, ये बहुत बड़ी रकम थी, लेकिन शर्म से बड़ी नहीं, कपड़ों, समेत भी मौडलिंग करती तो शर्म आती की, अंजान लड़के मेरा बदन देख रहे हैं, पहले हफ़ते, कपड़े उतारने की कोशिश की, लेकिन हाथ जम गए समझ ही नहीं पा रही थी कि इतने मर्दों के सामने, कपड़े खोलूंगी क्या से, खोल भी लिया तो बैठूंगी क्या से, कृष्णा की आवाज थोस है, मानो वह वक्त उनकी, आवाज में भी जम गया हो, दो हफ़ते बाद कमी जुतरी, इसके बाद कपड़े खुलते, ही हाथों को एक तरफ मोल कर, कभी एक घुटने को उपर को ठाकर, तो कभी सीने पर एक हाथ रख कर मैं बैठी, रहती, लंबी बादचीत के बाद कृष्णा कुछ थक जाती हैं, वे बताती हैं, बीते पांच सालों से डाइबिटीज, ने जकर रखा है, वक्त पर रोटी खान होगी, वे रसोई में खाना पकाते हुए मुझसे बाते कर रही हैं, शुरू में मैं बहुत दुबली थी, लड़के तस्वीर बनाते तो मर्द जैसी दिखती, धीरे धीरे शरीर भरा, न्यूड बैठती, तो सब देखते रह जाते, कहते की मॉडल बहुत खूबसूरत है, चमक के साथ, मैंने पूछा, फिगा बनाए रखने, के लिए कुछ करती भी थी क्या, उन्होंने बताया, नहीं, मेहनत वाला शरीर है, आप ही आप बना हुआ, हाँ, बीच में तनिक मोटी हो गई थी, तो रोज पाक में, जाती और दौर लगाती, फिर पहले जैसे, शेप म आ गई, कृष्णा जब रोटी बना रही थी, तब मैं उन्हों का रसोई घर देख रहा था, मुश्किल से दसेक बरतन, टेरी पिच्छ की थाली और कटोरियां, महेंगी चीजों के, नाम पर एक थमस, जो उन्होंने अमीरी के दिनों, में खरीदा था, दीवारी इतनी आइंग रूम है, यही बैडरूम भी है, दो, तख्त पड़े हैं, जिन पर उन समेथ घर आये महमान, भी सोते हैं, रोटी पक चुकी थी, अब वे बात करने के लिए तैयार थी, धीरे धीरे कहने लगी, पहली बार, दो हजार दो सो रुपे कमा कर घर लाई, तो पती वे एक हजार पांच सो रुपे कमाते थे, शक करने लगे कि मैं कुछ गलत करती हूँ, मेरा कालेज जाना बंध हो गया, फिर पूछते-पुछते कालेज से एक सर आये, तब मोबाइल का जमाना नहीं था, वे बड़ी सी कार लेकर आये थे, जो गली के बाहर खड़ी थी, सर मेरे पती को कालेज ले गए और मेरी पोट्रेट दिखाए, कहा कि फोटो बनवाने के पैसे मिलते हैं तुम्हारी पत्नी को, वो इतनी खूबसूरत जो है, पती खुश हो गए, लोटते हुए छटरी लेकर आये, तब बारिश का मौसम था, हाथ में देकर कहा था, अब से र मौट तो गई, लेकिन ये सब आसान नहीं था, नंगे बदन होना, उस पर बुथ की, तरह बैठना, नस खीच जाती, कभी मच्छर कातते, तो कभी खुजली मचती, लेकिन हिलना मना था, छीक आये, चाहे खांसी, सास रोक कर चुप रहो, महीना आने पर, परेशानी बढ़ जाती, पेट में एठन होती, एक जगा बैठने से, डाग लगने का डर रहता, लेकिन कोई रास्ता नहीं था, छंड के दिनों में और भी बुरा हाल होता, मैं बगेर कपडों के बैठी, रहती और चारों और सिर से पैर तक मोटे कपड़े पहने बच्छे, मेरी तस्वीर ब पड़ी, तब जाकर कमरे में हीटर, लगा, एक फोटो के लिए दस दिनों तक एक ही पोज में, बैठना होता, हाथ पैर सक्त हो जाते, क्रिशना हाथों को छूते, हुई याद करने लगी, नीले निशान बन जाते, कहीं कहीं, गांठ हो जाती, ब्रेक में बाथरूम जाकर शरीर को जोर-जोर से हिलाती, जैसे बुद्ध बने रहने की सारी कसर यही पूरी हो, जाएगी, पाँच साल पहले डाइबिटीज निकली, लेकिन काम करती रही, तारानकन शरीर सुनना हो जाता, घर लोटती तो बाम लगाती, और पूरी-पूरी रात रोती, सुबह सहमते हुए ही पूछा, लेकिन मजबूत, कलेजे वाली कृष्णा के लिए यह सवाल बड़ा नहीं था, उद्धरन चिन्ह, हुआ न, एक बार मुझे किसी सर ने फोन किया की, क्लास में आना है, मैंने हां कर दी, शक हुआ ही नहीं, तैकी हुई जगा पहुची तो सर का फो सर ने दोबारा पूछा की नहीं, और कुछ जैसे सेक्स करती हो, मैं शांथी रही और कहा की सर, मैं ये सब नहीं जानती, फोन पर सर की आवाज आई की, जैसे दोस्ती, तुम दोस्ती करती हो, मैंने कहा की मैं दोस्ती नहीं, मॉडलिंग करने आई हुँ सर, करवाना हो, तो करवाओ, वरना मैं जा रही हूँ, फिर मैं लोटाई, पती को इस बारे में नहीं बताया, वो शक करते, जबकि मेरा इमान सच्चा है, कहीं से फोन आता, तो भरोसे पर ही चली जाती, खत्रा तो था, लेकिन, उससे ज्यादा इजज़त मिली, लंबी-लंबी उंगलियों से, ब बाद रोती तो कालेज के बच्चे समझाते थे कि तुम, रोओ मत, सोचो कि तुम हमारी किताब हो, तुम ही, देख कर हम सीख रहे हैं, मेरी उम्र के या मुझ से, भी बड़े बच्चे मेरे पाउँ छूते थे, अच्छा लगता था, फिर सोचने लगी कि बदन ही तो है, ए असी बदन ने कालेज जाने का मौका दिया, जो मुझ जैसी के लिए आसान नहीं था, पूरी बातचीत के दौरान क्रिश्ना, स्टुडेंट्स को बच्चे कहती रही, उनके ड्राइंग रूम में दो पोट्रेट भी हैं, जो इन्ही बच्चों ने गिफ्ट किये थे, वे हर आने जाने वाले को गर्व से अपनी तस्वीरे दिखाती और बताती कि वे यही काम करती हैं, क्या लोग जानते हैं कि आप न्यूड मौडलिंग करती रही, नहीं, वैसे घर पर तो अब सब जानते हैं कि कालेज में कपड़े खोल कर बैठना पढ़ता था, लेकिन गाव में कोई नहीं जानता, अगर पता लग जाए तो सोचेंगे कि मैं ब्लू फिल्म में काम करती हूँ, थूदू करेंगे, बिरादरी से निकाल देंगे, सो, अलग, हमने उन्हें नहीं बताया, बीते एकाध साल से क्रिशना कालेज नहीं जा रही, डाइबिटीज के बाद, चोटी सी पिटारी है, जिसमें, एक्सपायरी डेट पार कर चुकी रेड लिपस्टिक है, काजल है और बिंदी की पत्तियां है, बीते दिनों की, हूँ कुछने पर क्रिशना प्लास्टिक की इस पिटारी को, खोलती और आइने में देखते हुए सिंगार करती है, संदूक पर रखा ये बॉंग्स वे मुझे भी दिखाती हैं, लोटते हुए वे कहती हैं, फोन तो बहुतेरे आते हैं, लेकिन मैं जाओं क्यासे, डायबिटीज है तो बिना हिले, बैच नहीं सकती, तिस पर गले के ओपरेशन ने चेहरा, बिगार दिया, बदन पर अब मास भी नह अटूट बंधना प्रकाश ने आखिर कैसी लड़की का हाथ थामा, बारिश थी की रुखने का नाम ही नहीं ले रही थी, आधे घंटे से लगातार हो रही थी, एक घंटा पहले जब वे दोनों टेस्टोरंट बारिश थी की रुखने का नाम ही नहीं ले रही थी, आधे घ गंटे से लगातार हो रही थी एक घंटा पहले जब वे दोनों टेस्टोरेंट में आये थे तब तो मौसम बिलकुल साफ था फिर ये अचानक बिन मौसम की बरसात क्या सी खैर यहिस शहर के लिए कोई नई बात तो नहीं थी परन्तू फिर भी आज की बारिश में कुछ ऐसी बात थी जो उन दोनों के बोजल मन को भिगो रही थी दोनों के हलक तक कुछ शब्द आते लेकिन होठों टकाने का साहस न जुटा पा रहे थे घंटे भर से एकाध आवश्यक समवाद के अलावा और कोई बात संभव नहीं हो पाई थी कौफी पहले ही खत्म हो चुकी थी वेटर प्याले और दूसरे बरतन ले जा चुका था परन्तु उन्होंने अभी तक बिल नहीं मंदवाया था मौन इतना गहरा था कि दोनों सहमे हुए स्कूली बच्चों की तरह उसे तोड़ने से डर रहे थे प्रकाश त्रिशा के बुझे चेहरे के भावों को पढ़ने क कोशिश करता पर अगले ही पल सहम कर अपनी पल के जुका लेता कितनी बड़ी बड़ी और गहरी आँखें थी त्रिशा की त्रिशा कुछ कहे न कहे उसकी आँखें सब क्ये देती थी इतनी उदासी आज से पहले प्रकाश ने इन आँखों में कभी नहीं देखी थी क्या रिखुदी क्या चीज है। दोनों की पसंदीदा ये गजल धीमी आवाज में चल रही थी। कोई दिन होता तो दोनों इसके साथ साथ। गुन्बु नाना शुरू कर देते पर आज। आखिरकार त्रिशा ने ही बात शुरू करनी चाही। उस के होंथ कुछ फर्फर आए। तुम कुछ पूछना चाहती हो। प्रकाश ने पूछ ही लिया। हाँ, कल तुम्हारा टेक्स्ट मेसेज पढ़कर में बहुत हैरान हुई। जानता हूँ पर इसमें हैरानी की क्या बात है। पर सब कुछ जानते हुए भी तुम ये सब कैसे सोच। सकते हो। प्रकाश इस बार तृशा की आवाज पहले से ज्यादा उची थी। प्रकाश बिना कुछ जवाब दिये फर्ष की तरफ देखने लगा। देखो मुझे तुम्हारा जवाब चाहिए। क्या है ये सब। तृशा ने उखडी हुई आवाज से पूछा। जो मैं महसूस करने लगा हूँ और जो मेरे दिल में है। उसे मैंने जाहिर कर दिया और कुछ नहीं। अगर तुम्हें बुरा लगा हो तो मुझे माफ कर दो लेकिन मैंने जो कहा है उस पर गौर करो। प्रकाश रुकर रुक कर बोल रहा था लेकिन वह ये भी जानता था कि तृशा अपने फैसले पर दल पाए। तृशा अचानक खड़ी हो गई। हमें चलना चाहिए। तुम बिल मंदवा लो। बिल अदा करके प्रकाश ने तृशा का हाथ पकड़ा और दोनों बाहर चले आए। बारिश धीमी हो चुकी थी। बूंदा बांदी भर हो रही थी। प्रकाश बड़ी करते थे। तृशा की आँखों की रोशनी बच्चपन से ही जाती रही थी। अब वो बिलकुल नहीं देख सकती थी। यही वजय थी कि उसे पढ़ने लिखने वन नौकरी हासिल करने में हमेशा बहुत सी चुनोतियों का सामना करना पढ़ा था। पर यहां प्रकाश और द देख कर कोई यह अनुमान ही नहीं लगा सकता था कि वो देख नहीं सकती। उसका व्यक्तित्व जितना आकरशक था स्वभाव भी उतना ही अच्छा था। वो बेहद हस्मुक और मिलनसार लड़की थी। वो मूलतया दिल्ली की रहने वाली थी। बिंगलुरू में वह एक वरकिंग वुमेन हॉस्टल में रह रही थी। प्रकाश अपने दो दोस्तों के साथ शेरिंग वाले किराई के फ्लेट में रहता था। प्रकाश का फ्लेट त्रिशा के हॉस्टल से आधे किलोमिटर की दूरी पर ही था। रोजना त्रिशा जब हॉस्टल लोतती तो प्रका काश उसे होस्टल छोड़ने आया तो दोनों में से, किसी ने भी कोई बात नहीं की, होस्टल आते ही, त्रिशा चुपचाप उतर गई, उसका सेर दर्द से फटा, जा रहा था, तबीयत कुछ ठीक नहीं मालूम होती थी, दिन के वक्त उसकी सहेलियों ने महसूस किया की, आज वो कुछ हनमनी सी है, सो, दिन के बाद, उसकी रूमेट और सबसे अच्छी सहेली शालिनी, ने पूछा, क्या बात है त्रिशा, आज तुम्हें आने में देरी, क्यूं हो गई, सब ठीक तो है न, हाँ, बिलकुर ठीक है, बस, आज ओफिस में काम, कुछ ज्यादा था, त्र परने में रोज जैसी आत्मियता नहीं थी, शालिनी को ऐसा लगा जैसे त्रिशा उससे कुछ छिपा रही थी, फिर भी त्रिशा को छेरने के लिए गुद गुद आते, हुए उसने कहा, अब इतनी भी उदास मत हो, जाओ, उनको याद करके, जानती हूं भाई, याद, तो आती है, पर अब कुछी दिन तो बाकी है न, त्रिशा अपनी आदत के अनुसार मुसक्रा उठी, शालिनी को जरा परे धकेलते हुए बोली, जाओ, मैं नहीं करती तुमसे बात, जब देखो एक ही रच, तभी अचानक त्रिशा का मोबाईल बज उठा, उफ, कितनी लंबी उम्र है उनकी, नाम लिया और, फोन हाजिर, शालिनी उच्छल पड़ी, खूब इतमीनन, से जी हलका कर लो, मैं तो चली, कहती हुई, शालिनी कमरे से बाहर निकल गई, दर असल, बात ये थी कि कुछी दिनों में त्रिशा का प्रेम विवा होने वाला था, डा, आजाद, जिन से, जल्दी त्रिशा का विवा होने वाला था, लखनओ, विश्व विद्यालय में दर्शन शास्त्र के सहायक प्राध्यापक, थे, त्रिशा और आजाद ने दिल्ली के एक स्पेशल, स्कूल से साथ साथी पढ़ाई पूरी की थी, उसके, बाद आजाद अपने घर ल जॉब मिल गई, ऐसा लगता था कि त्रिशा और आजाद एक दूसरे के लिये ही बने थे, स्कूल में लगातार पनपने वाला लगाव और आकर्शन, एक दूसरे से दूर होकर प्यार में कब बदल गया, पता ही नहीं चला, शीग्रही दोनोंने विवाह के अटूट बंधन में बंधने का फैसला कर लिया, दोनों के न देख पाने के कारण जाहिर है परिवार वालों को स्वीकृती देने, में कुछ समय तो लगा, पर उन दोनों के आत्म विश्वास और निश्चल प्रेम के आगे एक-एक कर सब को जुक नहीं पड़ा, त्रिशा के बेंगलूरू आने के बाद आजाद बहुत खुश थे, चलो अच्छा है, वहां तुम्हें इतने अच्छे दोस्त मिल गए, हैं, अब मुझे तुम्हारी इतनी चिंता नहीं करनी पड़ेगी, अच्छी बात तो है, पर इस बेफिक्री का यह मतलब, नहीं कि आप हमें भूल जाएं, त्र आजाद से बात कर रही थी तो आजाद को समझते देर न लगी की, त्रिशा आज उनसे कुछ छिपा रही है, क्या बात है, आज तुम कुछ परेशान हो, नहीं तो, त्रिशा, इंसान अगर खुद से ही कुछ छिपाना चाहे, तो नहीं छिपा सकता, आजाद की आवाज में कुछ, ऐसा था, जिसे सुनकर त्रिशा की आँखे डबडबाई, मेरी तबियत कुछ ठीक नहीं है, मैं आपसे कल बात करती हूँ, ये कह कर त्रिशा ने फोन डिसकनेक्ट कर दिया, अगले दिन त्रिशा और प्रकाश के बीच आफिस में भी, कोई बात नहीं हुई, ऐसा पहली बार ही हुआ था, प्रकाश का मिजाज आज एकदम उखड़ा उखड़ा था, चलो, शाम को उसने त्रिशा के पासा कर कहा, रास्ते भर दोनों ने कोई बात नहीं की, होस्टल आने ही, वाला था कि त्रिशा ने खीज कर कहा, तुम कुछ, बोलोगी भी की नहीं, प्रकाश में जो बदलाव आये थे, उन पर गौर करके त्रिशा सहम गई, क्या वाकई, प्रकाश, क्या प्रकाश, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, त्रिशा का मन विचलित हो उठा, मुझे तुम से, कल, बात करनी है, कल छुट्टी भी है, कल सुबह 11 बजे, मिलते हैं, प्रकाश में दोनों के कदम अनाया सी पाक की, और बढ़ते चले गए, त्रिशा के होस्टल से एक किलोमेटर की दूरी पर ही शहर का सबसे बढ़ावा, खूबसूरत पाक था, ऐसे ही छुट्टी के दिनों में न जाने, कितनी ही बार्वे दोनों यहां आ चुके थे, पाक क बीतरी गेट पर पहुँच कर दोनों को ऐसा लगा जैसे, आज असाधारन भीर उमर पड़ी हो, भीर भार और चहल पहल तो हमेशा ही रहती है यहां, पर आज की भीर में कुछ खास था, सेकडों जोडे, एक दूसरे के हाथों में हाथ डाले अंदर चले जा रहे थे, बहु हवा जोरों से चलने लगी थी, बादलों की गड़गर आहट सुन, कर ऐसा मालूम होता था कि किसी भी पल बरस पड़ेगे, मौसम की तरह प्रकाश का मन भी आशनकाओं से गीर, आया था, त्रिशा को लगा, शायद आज यहां नहीं आना, चाहिए था, तभी अचानक उसका मोबाइल बज उठा, हैपी वेलेंटाइन्स डे, मैडम, आजाद की आवाज थी, ओह, मैं तो बिलकुल भूल ही गई थी, त्रिशा बोली, आज कल आप भूलती बहुत हैं, कोई बात नहीं, अब, आपका गिफ्ट नहीं मिलेगा, बस, इतनी सी सजा है, आजाद ने आगे क कहा, अच्छा, अभी हम थोड़ा जल्दी, मैं है, शाम को बात करते हैं, आज बैंच खाली मिलने का तो सवाल नहीं था, सो, साफसुत्री जगए देख दोनों घास पर ही बैठ गए, त्रिशा अकस्मात पूछ बैठी, क्या तुम वाकई सीरियस हो, तुम समझती हो कि मैं म जाक कर रहा हूँ, प्रकाश, का स्वर रोना सा हो उठा, त्रिशा ने रुकरुक कर बोलना शुरू किया, देखो, तीन वर्ष, में हम एक दूसरे को पूरी तरह जानने लगे हैं, मेरा तो, कोई काम तुम्हारे बगेर नहीं होता, सच तो यह है, इस, शहर में आकर मैं तो अपनी जिम्मेदारियां ही भुला, बैठी हूँ, मैंने तो अभी सोचा भी नहीं कि यहां से जाने, के बाद मैं कैसे मैनेज करूंगी, पर प्रकाश, आजाद को मैंने अपने जीवन साथी के रूप में देखा है, उनके सिवा मैं किसी और के बारे, मैं सोच भी कैसे, प् तुम्हारी फिक्र सताती है, पैसे खर्च करके ही क्या सब कुछ मिल सकता है, इन सब बातों से अलग, सच तो ये भी है कि मेरे, दिल में तुम्हारे लिए चाहत कब पैदा हो गई, मुझे पता, ही नहीं चला, मैं तुम्हें ऐसे अकेले नहीं छोड़ सकता, प्लीज, मेरी बात समझने की कोशिश करो, तृशा, अगले कुछ पल रुख कर तृशा ने कहा, मैं अच्छी, तरह जानती हूँ, तुम मेरी कितनी फिक्र करते हो, लेकिन जो प्रस्ताफ तुम्हारा है, उसके बारे में सोचने, का मेरे लिए सवाल ही पैदा नहीं होता, मैंने हमेशा, यही चाहा था कि मैं जिस कमी के साथ जी रही हूँ, जीवन साथी भी वैसा ही चुनूंगी ताकि हम एक दूसरे की ताकत बन कर कदमकदम पर होसला अफ जाए, कर सकें और आत्मनिर भर होकर जी सकें, फिर आजाद तो मेरे जीवन में एक अलागी खुशी लेकर आए हैं, मै यकीन के साथ कह सकती हूँ, उनकी खुबियां, और जीवन के प्रती उनका पॉजिटिव रुखी हमारे घर को खुशियों से भर देगा, जानती हूँ, जीवन के हर मोड पर चुनूतियां होंगी, लेकिन हम दोनों का एक दूसरे के प्रती विश्वास, सम्मान और प्यार ह हमें, उन चुनूतियों से उबरने की ताकत देगा, रही बात, तुम्हारी, तो मैं अपने इतने अच्छे दोस्त को कभी, खोना नहीं चाहती, मेरे लिए, प्लीज, मेरे लिए मुझे, मेरा सबसे अच्छा दोस्त वापस दे दो, अगले महीने, मेरी इंगेजमेंट है, प्रकाश धीरे धीरे, नॉर्मल होने लगा, तृशा की इंगेजमेंट हुई और फिर, शादी के दिन भी करीब आ गए, तृशा ने आधी से, ज्यादा शौपिंग प्रकाश और शालिनी के साथ ही कर, ली थी, एक शाम तृशा के पास प्रकाश के मम्मी पापा का, फोन आ इतनी देर करना भी अच्छी बात नहीं, हमारी तो बात ही टाल देता है, तृशा हंस पड़ी, बस इतनी सी बात है, अंकल, आप बिलकुल चिंता मत कीजिये, मैं उसे राजी कर लूँगी, युम, तो तृशा ने पहले भी उससे शादी का जिक्र छेडा, था, पर हर बार वो उसकी बात अंसुनी कर देता, था, एक दिन प्रकाश ने तृशा से पूछा, अच्छा बताओ, तुम्हें शादी पर क्या गिफ्ट दू, तृशा का उत्तर था, तुम मुझे जो चाहे गिफ्ट दे देना, पर तुम्हारी शादी के लिए तुम्हारी हां मेरे लिए स सबसे कींती गिफ्ट होगा, प्रकाश उस दिन खामोश रहा, तृशा की शादी की तैयारियों में प्रकाश ने खुद को इतना उलजा लिया, कि उसे अपनी सुधी नहीं रही, हफ्ते भर पहले चुट्टी, लेकर प्रकाश भी तृशा के साथ दिल्ली चला आया, यहां कर शादी की लगभग सभी जिम्मेदारियां, प्रकाश ने संभल ली, महंदी, हल्दी, कोर्ट मेरेज, और फिर ग्रांड रिसेप्शन पार्टी, यह तैथा की शादी के बाद आजाद भी कुछ दिनों, के लिए बेंगलुरु घूम आएंगे, तृशा की कमपनी का ओफि जाकर कुछ दिन घर, ग्रहस्ती ठीक ठाक कर, के थोड़ा उस शहर के बारे में समझने के बाद वहीं, किसी दूसरी नौकरी की तलाश करेगी, भाई, हम जानते हैं, आप बहुत ठक गए हैं, पर हमें, बेंगलुरु तो आप ही घुमाएंगे, आजाद ने प्रकाश से, कह तो प्रकाश बोला, सोच लीजिये, बदले में आप, को हमें लखनों की सेर करवानी पड़ेगी, कब आ रहे हैं आप, बहुत जल्द, अपनी शादी के बाद, अच्छा, तो जनाब ने शादी का फैसला कर लिया, और हमें खबर तक नहीं हुई, सुन रही हो त्रिशा, त् चुटकियों में कट गया, प्रकाश ने त्रिशा और आजाद को गारी में बैठा कर, उनका सारा सामान व्यवस्थित करवा दिया, गारी यहीं से बन कर चलती थी, इसलिए लेट होने का तो, सवाल ही नहीं था, जैसे ही गारी प्लेटफॉर्म छोड़ने लगी, सभी का मन हारी हो गया, प्रकाश शायद बिना कुछ बोले ही चला गया था, त्रिशा की आँखें भी नम हो आई, तभी अचानक सामने बैठे पैसेंजर ने आजाद का, हाथ पकड़ते हुए कहा, आपका छोटा बैग में इस साइड टेबल पर रख देता हूँ, मैं भी लखनव जा रहा हूँ, आपके सामने की लोवा बर्थ मेरी ही है, कोई भी जरूरत हो तो आप लोग बेज़े जख मुझे, आवाज दे दीजिएगा, मेरा नाम प्रकाश है, अंजाने, ही त्रिशा के होटों पर मुस्कान छा गई, अगली सुबह घर पहुँचने के कुछी देर बाद उन्हें, एक कूरियर मिला, ये त्रिशा के नाम का कूरियर था, हैपी बर्थ डे त्रिशा, तुम्हारा सबसे कीमती तोफा, भेज रहा हूँ, प्रकाश ने लिखा था, उसमें त्रिशा के लिए, खूबसूरत सी ब्रेल घड़ी थी और एक शादी का काड, त्रिशा उच पहुचे तो प्रकाश ने रचना से उनका परिचय करवाया, इतने कम समय में प्रकाश को तो कुछ बताने की, फोर्सत ही नहीं मिली, अब तुम ही कुछ बताओ न, रचना अपने बारे में, त्रिशा ने उत्सुकतावश पूछा, बस अभी आई, पहले जरा मूँ तो ठा कीजिए, फिर बैठ कर धेर सारी बाते करते हैं, कहते हुए रचना, उठी तो दाहिनी तरफ के सोफे पर बैठे आजाद से, टक्राते टक्राते बच्छी, अचानक लगने वाले धकके से, आजाद के हाथ से मोबाइल छूट कर फर्ष पर गिर पड़ा, अरे, आराम से, कहते हुए प्रकाश आजाद का, मोबाइल उठाने के लिए जुका, अपनी गलती पर अफसोस जताते हुए अनाया सी, रचना के मुझ से निकल पड़ा, ओ, माफी चाहती हूँ, डॉक्टर साहब, दरसल मैं देख नहीं सकती,